समाचार पत्रों तथा पत्रिकाओं के विशिष्ट संसकरण में प्रकाशित डॉक्टर हिल के जीवन चरित के असंग्रहित लेखों का एक प्रकाशन है। समवाद दाताओं तथा डॉक्टर हिल लिखे तिन लेकों के द्वारा हमें उनके एक प्रेरक वक्ता होने के साथ साथ उनकी लुभावनी लेखन शैली एवं लोक प्रियता की जानकारी प्राप्त होती है। मैंने पाया है कि Science of Success सीरीज एक वास्तविक खजाने की तरहा है जिसमें 35 मायमी हेरल्ड लेक तथा 18 अतिरिक्त गहन निबंध हैं जो एक एक कर सफलता के सिधानतों की विस्टित व्याख्या करते हैं। Dr. Hill's Success Philosophy के Napoleon Hill World Learning Center की छात्रा, अनुयाई, प्रशिक्षक एवं शैक्षनिक निदेशक होने के नाते मैं उनके द्वारा लिखित अतिरिक्त लेखों को तलाशती हूँ। समाचार पत्रों के इन स्तंभों में Dr. Hill अपनी बातों को लोगों के मन मस्तिष्क तक सुगमता से पहुचाने के लिए अनूठे उदाहरणों का प्रयोक किया करते थे। जिन लोगों ने Dr. Hill की पुस्तकों का रसा स्वादन किया है वे ये जान पाएंगे कि इन लेखों ने दुनिया भर के विभिन धर्म निर्पेक्ष अत्वा धार्मिक देशों के लोगों पर विशिष्ट प्रभाव डाला है। व्यक्तिगत सफलता किस प्रकार प्राप की जा सकती है ये समझाने के लिए हिल ने कई सीमाओं को पार किया। Dr. Hill की जीवन कृतियों की प्रस्तावना के रूप में इन लेखों को पढ़ें। ततपस्चात कुछ और गहराई में उतरें तथा उनकी कुछ अन्यसाहितिक कृतियों को पढ़ें। जैसे Think and Grow Rich, Law of Success अथवा How to Sail Your Way Through Life साथ ही Dr. Hill द्वारा बताय गई बातों को अपने व्यवहार में भी उतारें। यहां उद्देश केवल ये सुनिश्चित करना नहीं कि Dr. Hill ने क्या लिखा है, बलकि जीवन में सफलता पाने के लिए उनकी लिखी बातों को अपने जीवन व्यवहार में उतारना है। शुरुआत में आप उनके एक दो विचार ही अपनाएं, जो आपको सबसे अच्छे लगे हो। और जब आपको उनके परिणाम दिखाई देने लगें, तब Dr. Hill की अन्यशिक्षाओं को भी जीवन में उतारते जाएं और अपनी सफलता का आधार सुद्रिढ करते जाएं। मैं निश्चित रूप से भविश्यवानी करती हूँ कि जैसे ही आप प्रत्यक्ष रूप से इन परिणामों को देखेंगे, आप उत्सुक्तावश अपने पुराने स्वा को अलग रखते हुए दुनिया के समक्ष एक विक्सित स्वा के साथ प्रस्तुत होंगे। ये पु मैं निश्चित स्वार में पढ़ने योग्य है। इनमें कोई न कोई ऐसी बात है जो आपको सदकार्य की प्रेरणा देती है। मैंने उनकी कृतियों के संग्रह तथा इसे पुस्तक रूप में परिनत करने का कार्य बड़े आनंद के साथ किया है। क्योंकि इनमें डॉक्टर हिल ने अपनी कृतियों की शाश्वत प्रकृति को तभी समझ लिया था जब उन्होंने ये कहा था ये कृतियां अब तक अजन्मी भावी पीडियों के हितार्थ है। यदि आप एक गंभीर छात्र इवं डॉक्टर हिल के सफलता दर्शन के वास्तविक अनुया आप हिल के सबस्त हम अजन्मीर सब एक रसे चालशन के वे लास्तविक वास्तविक ओे जद्यारी वास्तव स्वास्तवित प्रकृत्र इवस्तव में अजन के सबस्तों